तो दोस्तों सामने से आ रही है 20937 पोरबंदर से चलकर दिल्ली स्रायर विल्ला को जाने वाली गाड़ी आज पहली बार इलेक्ट्रिक ट्रेक्शन पे इलेक्ट्रिक इंजन के साथ आ रही है हो तो कल ये पोरबंदर से निकली थी 12 तारिक को पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से पोरबंदर में अब इलेक्ट्रिक ट्राफिक चल हो चुका है ट्रेनों का और आज यह आई है बांदी कुई और कल वापसी में निकलेगी है दिल्ली सरायरो इल्ला से पोर बंदर के लिए और परसो जो है पोर बंदर मुझफरपूर जो कि इसी टाइमिंग पर आती है वो भी पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से आएगी तो उसकी वीडियो भी आपको परसो दिखाएंगे फिलाल आप देखिए वडूद्रा के वैप फाइफ के साथ और बंदर दिल्ली सरायरो इल्ला वडूद्रा शैडगा वैप फाइफ है है और 12 बूरा इसका सेक्श्रन है वह फाइघ वाला है आगे से ही पूरा गुजरात ही आई राइज सेक्शन में कवर करती है राज कोट होते हुए उसके बाद महेसाना यहां अजमेर तक पूरा सेक्शन जो है अजमेर से आगे जैपुर तक का हाई राइज है अब इसके बाद यहां से लेकर रेवाडी तक यह नॉर्मल पेंटो पे चलेगी इसके ब परवंदर मुझफरपुर वह भी पहली बार इलेक्टरी इंद्यन से आएगी सेम इसी टाइम पर आती है वह भी पर सो उसकी वीडियो आपको देखने मिलेगी कर दिया जुरिए रेखने मिलेगी इसके आपको देखने मिलेगी से बार इलेक्त जुर्मल प्राण से आएजया कर रेखने मिलेगी।